Hello friends, welcome back in my new video. Myself S K Agarwal. और आज अपन एक विशेष टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे जो BOTANY का है और MYCOPLASMA के बारे में आज अपन डिस्कस करेंगे। MYCOPLASMA जो है वो माइक्रोबायोलॉजी का जो जोकर है उसके बारे में अपन देखेंगे। और ये एक अपने आप में एक विशेष छोटा टॉपिक है जिसमें से किसी भी एग्ज़ाम में अगर अपन बोट-, BOTANY या जूलॉजी से रिलेटेड किसी भी एग्ज़ाम में बैठते हैं तो MYCOPLASMA में से एक या दो क्वेश्चन हमेशा बनते हैं। तो आज अपन MYCOPLASMA के कुछ स्पेशल क्वेश्चंस लेके आए हैं जो मोस्टली एग्जाम्स में से पूछे गए हैं या सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बनते हैं उस प्रकार के क्वेश्चंस हैं। और छो-, थोड़े क्वेश्चन हैं, उन क्वेश्चंस का जो कलेक्शन है वो इस प्रकार का है कि सभी एग्जाम के अंदर आपको हेल्पफुल होंगे। तो सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि वो कम से कम पूरा वीडियो ज़रूर देखा करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके। तो अभी अपन MYCOPLASMA का जो टॉपिक है वो स्टार्ट करते हैं। ये जो MYCOPLASMA का टॉपिक है वो किसी भी BOTANY की जैसे एमएससी ENTRANCE TEST देते हैं, PhD के ENTRANCE TEST देते हैं, या अभी हाल ही में RPSC में ASSISTANT PROFESSOR की एग्ज़ाम है उसके लिए है, या किसी भी नीट है, बायोलॉजी की कोई एग्ज़ाम है, उन सभी के रिलेटेड टॉपिक है विशेष है ये, और इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अभी अपन टाइम को वेस्ट किए बिना अभी अपन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। Little leaf of brinjal is caused by, तो लिटिल लीफ ऑफ ब्रिंजल जो है बैंगन के अंदर एक लिटिल लीफ की डिजीज़ देखने को मिलती है जिसमें जो लीफ है वो उनकी साइज़ क्या रह जाती है, शॉर्ट साइज़ रह जाती है, छोटी छोटी साइज़ रह जाती है। क्यों? क्योंकि उनके अंदर जो MYCOPLASMA का इन्फेक्शन होता है और MYCOPLASMA इनका जो फ्लोएम है, फ्लोएम के अंदर इन्फेक्शन करते हैं, फ्लोएम के अंदर अपनी रेप्लिकेशन करके अपनी संख्या बढ़ाते हैं और फ्लोएम के अंदर जो न्यूट्रिशन है, सुक्रोज है, उसका क्या करते हैं, डिग्रेडेशन करते हैं या उसको अपने यूज में ले लेते हैं एज एनर्जी के रूप में, जिसके कारण से न्यूट्रिशन है प्रॉपर लीफ के तक नहीं पहुंच पाता है, जिसके कारण से लीफ की साइज़ है वो छोटी रहने लगती है। इसके कारण से तो इसका लिटिल लीफ ऑफ ब्रिंजल, तो इसका कोज कौन है, MYCOPLASMA है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा MYCOPLASMA। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, which of the following is called joker of microbiological park. इसी क्वेश्चन को अपन ये भी कह सकते हैं जोकर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी और जोकर ऑफ माइक्रोबायोलॉजिकल पार्क किसे कहेंगे, तो यह आ जाएगा MYCOPLASMA। इसका रीज़न क्या है कि MYCOPLASMA जो है, MYCOPLASMA एक विदाउट सेल वॉल वाला यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है और सेल वॉल नहीं होने के कारण से इसकी जो सेल की स्ट्रक्चर या जो आकृति है या शेप है वो कैसी होती है, इरेगुलर होती है, वेरिएबल होती है, अपनी शेप वो चेंज करता रहता है, जिसके कारण से इसे क्या कहते हैं, जोकर कहते हैं कि जोकर अपने जो अलग-अलग वेशभूषा या अलग-अलग रोल के अंदर देखने को मिलते हैं, उसी प्रकार से इसे जोकर कहा गया माइक्रोबायोलॉजी का। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Which of the following is resistant to penicillin as it lack of cell wall. ये भी मैंने बताया भी था आपको, MYCOPLASMA में सेल वॉल एब्सेंट होती है और पेनिसिलिन जो है वो सेल वॉल पे अटैक करती है और सेल वॉल के जो पेप्टाइडोग्लाइकेन है उसके जो बॉन्ड है बीटा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड है उसको ब्रेक करती है, जिसके कारण से अपन डायरेक्ट कह सकते हैं कि पेनिसिलिन जो है प्रोकैरियोटिक सेल के जो सेल वॉल है उसको डिग्रेड करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है। लेकिन MYCOPLASMA में सेल वॉल नहीं होने के कारण से यहाँ पर MYCOPLASMA पे कोई इफेक्ट नहीं करेगी और MYCOPLASMA जो है, MYCOPLASMA एक रेजिस्टेंट के रूप में वर्क करता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा MYCOPLASMA। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, fourth, the smallest free living organism is. तो फ्री ऑर्गेनिज्म और स्मॉलेस्ट अपन कहें तो इसका राइट आंसर आएगा MYCOPLASMA। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, which of the following organism are example of prokaryotic cells. तो प्रोकैरियोटिक सेल्स का एग्जाम्पल पूछा है, तो प्रोकैरियोटिक सेल्स का देखें, एक ऑप्शन देखें बैक्टीरिया एंड MYCOPLASMA दोनों प्रोकैरियोटिक है। B blue green algae and red algae, ये तो एक प्रोकैरियोटिक है, दूसरा यूकैरियोटिक है। MYCOPLASMA and fungi prokaryotic eukaryotic है। Virus and brown algae prokaryotic eukaryotic है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर आ जाएगा first bacteria and MYCOPLASMA। Next question देखें, MYCOPLASMA is a causal organism of. तो MYCOPLASMA के द्वारा डिजीज कौन सी कोज की जाती है? लिटिल लीफ ऑफ ब्रिंजल है, wilt of cotton, citrus canker, wilt of arhar. तो इसका राइट आंसर जो आपने पहले भी डिस्कस किया था, लिटिल ऑफ ब्रिंजल जो MYCOPLASMA के द्वारा कोज की जाती है, तो इसका राइट आंसर आएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, सेवन नंबर के अंदर क्वेश्चन देखिए अपन, तो the smallest cell of MYCOPLASMA are about in diameter. तो इसकी जो साइज है, इसका डायमीटर है वो कितना होता है? तो इसका डायमीटर होता है 0.3 माइक्रोमीटर। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा बी, 0.3 माइक्रोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें एट नंबर का, MYCOPLASMA can be cultivated in in vitro on non living media as. तो इसे अगर अपन इन विट्रो में कल्चर करें नॉन लिविंग मीडिया में, तो किस प्रकार का ये कल्टिवेटेड होगा इसका, या किस प्रकार से होगा इसका शो करेगा ये? तो ये करेगा facultative anaerobic. Facultative anaerobic ये दोनों कंडीशन के अंदर शो करेगा, एरोबिक और एनएरोबिक। तो यहाँ पर आ जाएगा फैकल्टेटिव एन एरोबिक। तो इसका राइट आंसर जो है वो आ जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन 9 नंबर का देखें, नाइन नंबर का, the colonies of mycoplasma in agar plate can be observed by mean of. तो MYCOPLASMA की जो कॉलोनी है अगार प्लेट पे वो अपन नॉर्मली देख सकते हैं, तो उसकी कॉलोनी जो है वो काफ़ी अच्छे, अच्छे से दिखाई दे सकती है। अपन पेट्री प्लेट पे जब करते हैं स्ट्रिकिंग मेथड कर सकते हैं या पोर मेथड कर सकते हैं, उनसे स्ट्रिकिंग मेथड से ज़्यादा दिखने को मिलती है इसकी कॉलोनीज। तो लो पावर माइक्रोस्कोप से भी अपन इसको देख सकते हैं ईजिली। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा low power microscope. Next question देखें, what type of colonies are formed by mycoplasma on the agar plate. Agar plate के ऊपर इनकी जो कॉलोनीज की साइज़ है या शेप है या किस प्रकार के स्ट्रक्चर देखने को मिलती है, इनकी कॉलोनीज किस आकृति की देखने को मिलती है, तो इनकी जो आकृति होती है वो होती है भुने हुए अंडे के समान या तले हुए अंडे के समान, इसलिए अपन इसे कहते हैं फ्राइड एग अपीयरेंस। एक तले हुए अंडे के समान इसकी आकृति दिखाई देती है, इनकी कॉलोनीज की आकृति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 11 number, the mycoplasma require which of the following substance for growth. तो MYCOPLASMA की जब अपन कल्टीवेशन करते हैं या इन विट्रो में उसको कल्चर करते हैं तो कौन सा सबस्टेंस या ग्रोथ रेगुलेटर्स अपन उसमें डालते हैं, तो इसमें अपने राइट आंसर आएगा कोलेस्ट्रॉल। कोलेस्ट्रॉल क्यों डालते हैं? क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन की इसकी जो MYCOPLASMA की प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में एक विशेष कंपोनेंट पाया जाता है जिसे अपन कोलेस्ट्रॉल कहते हैं, और कोलेस्ट्रॉल का जो करेक्टर है वो एक एनिमल से बिलोंग करता है, क्योंकि अपनी एनिमल्स की सेल्स जो हैं उनके अंदर भी कोलेस्ट्रॉल देखने को मिलता है, जबकि प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर कोलेस्ट्रॉल एब्सेंट होता है, जबकि MYCOPLASMA के सेल वॉल जो है या MYCOPLASMA की जो मेम्ब्रेन है उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल प्रेजेंट होता है। तो ये एक एनिमल से बिलोंग करता है, इसलिए अपन कह सकते हैं कि MYCOPLASMA को यदि आप कल्चर करना चाहते हो तो उसकी ग्रोथ के लिए कोलेस्ट्रॉल की आवश्यकता पड़ती है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 12 है, MYCOPLASMA is, तो MYCOPLASMA नॉर्मल सी बात है क्या है, एक प्रोकैरियोटिक यूनिसेलुलर है। तो यहाँ पर ऑप्शन में दिया हुआ है prokaryotic unicellular, B number option, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा B, prokaryotic and unicellular organism. Next question देखें, the witches broom, the witches broom of legume is caused by, जो लेग्यूम प्लांट्स हैं उनके अंदर जो विचेस ब्रूम जो है डिजीज़ वो किसके द्वारा कोज की जाती है, तो वो कोज की जाती है MYCOPLASMA के द्वारा। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा MYCOPLASMA। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 14, this species of mycoplasma cause human sterility. तो ह्यूमन के अंदर जो स्टेरिलिटी है वो कौन सी स्पीसीज कोज करती है, तो यहाँ पर ऑप्शन दिया है टी MYCOPLASMA, MYCOPLASMA फर्मेंटेंस, और थर्ड ऑप्शन देखें Mycoplasma hominis, all of these. तो माइकोप्लाज्मा की ये जो तीनों स्पीसीज है, तीनों ही मेल के ये अपन कहें ह्यूमन के अंदर स्टेरिलिटी को कोज करती है। तो इसका राइट आंसर जो है वो आ जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 15, in mycoplasma the elementary cell body perform. तो माइकोप्लाज्मा की जो सेल बॉडी है या उसकी सेल है वो क्या परफॉर्म करती है? रिप्रोडक्शन फॉर्म करती है, क्योंकि रिप्रोडक्शन से, और रिप्रोडक्शन कौन सी करती है? बाइनरी फ्यूजन करती है। रिप्रोडक्शन करने से इनकी अपनी संख्या है उसको मल्टीप्लाई करती रहती है। तो इसकी जो बॉडी का मेन फंक्शन है वो क्या है? रिप्रोडक्शन करना और अपनी संख्या के अंदर इंक्रीज करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 16, these are osmotically inactive. Osmotically inactive की बात करें तो माइकोप्लाज्मा है। माइकोप्लाज्मा के ऊपर किसी प्रकार का सॉल्यूशन का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो ये हो जाएगा ऑस्मोटिकली इनएक्टिव। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, वेलिनोमाइसिन एंड पेनिसिलिन दोनों एंटीबायोटिक्स हैं, do not affect the mycoplasma as. तो माइकोप्लाज्मा पे अफेक्ट क्यों नहीं करती है? तो अपन नॉर्मल जानते हैं कि वेनोमाइसिन जो है वो सेल वॉल के अंदर पोर का फॉर्मेशन करती है, और पेनिसिलिन जो है वो अभी मैंने पहले भी बताया था कि जो बैक्टीरियल सेल वॉल है, पेप्टाइडोग्लाइकेन है, उनके अंदर जो बॉन्ड है बीटा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, उस बॉन्ड को तोड़ती है। तो दोनों ही मतलब इनडायरेक्ट कहें अपन सेल वॉल के ऊपर अटैक करती है, सेल वॉल को डिग्रेड करती है। तो यहाँ पर ये कहें अपन कि अफेक्ट क्यों नहीं करती है, तो इसका कारण जो है वो आ जाएगा there is no cell wall. क्यों? क्योंकि माइकोप्लाज्मा के अंदर सेल वॉल एब्सेंट होती है, इसलिए ये दोनों एंटीबायोटिक कोई इफेक्ट नहीं करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, this is an organism without cell wall. तो विदाउट सेल वॉल वाला अपन जो पढ़ ही रहे हैं माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 19, this is the smallest organism capable of autonomous growth and reproduction. अपनी ग्रोथ भी कर सकता है और रिप्रोडक्शन भी कर सकता है, तो स्मॉलेस्ट ऑर्गेनिज्म माइकोप्लाज्मा होगा। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 20 number, a number of viruses are known to infect mycoplasma are called. तो माइकोप्लाज्मा को इन्फेक्ट करने वाले वायरसेस क्या कहलाते हैं? क्योंकि अपन नॉर्मली जानते भी हैं कि किसी भी वायरस जो है किसी भी बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है या किसी भी चीज़ को इन्फेक्ट करता है तो उसे हम अपन आगे फेज लगा देते हैं। जैसे बैक्टीरियोफेज बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करने वाले वायरस, तो यहाँ पर आ जाएगा माइकोप्लाज्मा फेज, माइकोप्लाज्मा को इन्फेक्ट करने वाले, या साइनोफेज, अपन साइनोबैक्टीरिया को फेज मतलब इन्फेक्ट करने वाले वायरस। तो यहाँ पर पूछा है कि माइकोप्लाज्मा को इन्फेक्ट करने वाला वायरस क्या कहलाते हैं? माइकोप्लाज्मा फेज कहलाते हैं।
राइट आंसर आ जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 21, mycoplasma are bacterial cell that, तो माइकोप्लाज्मा जो हैं बैक्टीरियल सेल that अपन कहें fail to reproduce on artificial media, have a rigid cell wall, are resistant to penicillin, stain well with gram stain. तो इसका राइट आंसर आएगा आर रेजिस्टेंट टू पेनिसिलिन। क्यों? माइकोप्लाज्मा जो है वो सेल वॉल एब्सेंट होती है, जिसके कारण से पेनिसिलिन से रेजिस्टेंट शो करता है, जबकि बैक्टीरिया शो नहीं करता है, बैक्टीरिया डैमेज हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 22 number, the mode of reproduction which occur in mycoplasma. तो मैंने पहले ही बताया था आपको माइकोप्लाज्मा में जो रिप्रोडक्शन का जो मोड है वो क्या होगा, वो होगा बाइनरी फिजन। तो ऑप्शन में भी अपन देख लेते हैं 22 नंबर में, तो यहाँ पर जो मोड दे रखा है वो आ जाएगा बाइनरी फिजन। तो इसका राइट आंसर आएगा C, binary fission. Next question 23, all group of bacteria have cell wall exception, या फिर अपन कहें the cell wall deficient form of bacteria, कि ऐसा बैक्टीरिया जिसमें सेल वॉल एब्सेंट हो तो उसे अपन क्या कहेंगे, माइकोप्लाज्मा कहते हैं। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 24, which of the following organism is most commonly associated with AIDS pneumonia. AIDS pneumonia से रिलेटेड जो एड्स के अंदर न्यूमोनिया है या एड्स से रिलेटेड न्यूमोनिया जो होता है, उस न्यूमोनिया वो कोज जो है वो किसके कारण से होता है, माइकोप्लाज्मा के कारण से। तो इसका राइट आंसर जो आएगा वो आ जाएगा माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 25, following disease, following disease are caused by mycoplasma except. तो माइकोप्लाज्मा के द्वारा डिजीज कोज की जाती है और एक्सेप्शन कौन सा इसमें से जो नहीं की जाती है। तो पहला अपन देखें न्यूमोनिया इन ह्यूमन बींग्स, ये अभी अपन ने देखा ये एड्स के अंदर। लिटिल लीफ ऑफ ब्रिंजल जो फर्स्ट क्वेश्चन देखा था। ड्वार्फ डिजीज ऑफ मलबेरी ये भी कोज किया जाता है। सिट्रस कैंकर, सिट्रस कैंकर एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, दो ग्राम नेगेटिव जो है जेंथोमोनास बैक्टीरिया है उसके कारण से डिजीज़ कोज की जाती है। तो सिट्रस कैंकर जो है वो सिट्रस के अंदर की जाती है और जेंथोमोनास के द्वारा की जाती है, माइकोप्लाज्मा के द्वारा नहीं की जाती। इसका राइट आंसर जो है वो आ जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें During of choice of treatment of mycoplasma infection, अगर किसी भी पर्सन को MYCOPLASMA का क्या है, इन्फेक्शन है और आप उसका ट्रीटमेंट करना चाहते हो तो कौन से एंटीबायोटिक्स यूज़ में लेते हैं? तो उसके लिए टेट्रासाइक्लिन है, इरिथ्रोमाइसिन है, दोनों को अपन यूज़ में ले सकते हैं। क्यों? दोनों ही जो टेट्रासाइक्लिन और जो इरिथ्रोमाइसिन है दोनों ही प्रोटीन सिंथेसिस को ब्लॉक करती है और प्रोटीन सिंथेसिस को ब्लॉक करने वाली एंटीबायोटिक्स जो हैं वो ही MYCOPLASMA को अफेक्ट कर सकती हैं या किल कर सकती हैं। सेल वॉल को इफेक्ट करने वाली जो है उनके प्रति MYCOPLASMA रेजिस्टेंट शो करता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 27, the main difference in true bacteria and mycoplasma is that is do not possess. Cell wall का ही डिफरेंस है कि बैक्टीरिया में सेल वॉल प्रेजेंट होती है और MYCOPLASMA में सेल वॉल है वो एब्सेंट होती है, सीधा सा डिफरेंस है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 28, mycoplasma differ from chlamydia in that it. तो क्लेमाइडी से MYCOPLASMA डिफरेंट क्यों है? तो ऑप्शन देखें, the ability to cause urinary tract infection, lack of a true bacterial cell wall, susceptible of penicillin, all of these. तो क्लेमाइडी से डिफरेंस जो है वो किसके कारण से है? Lack of true bacterial cell wall, इसमें ट्रू बैक्टीरियल सेल वॉल का अभाव होता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा बी। इस प्रकार से अपने MYCOPLASMA के जो भी मेन मेन क्वेश्चन थे वो अपने कंप्लीट किए हैं, क्योंकि जितने भी MYCOPLASMA से related questions बनते हैं वो सभी इसमें कवर हो गए। तो जो भी स्टूडेंट्स इनकी प्रिपरेशन कर रहे हैं BOTANY से किसी भी related exam की, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस क्वेश्चंस को या इन क्वेश्चंस को शेयर कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जो भी वीडियो को व्यू देते हैं या व्यू करते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा रेस्पॉन्स मिल सके। Thank you friends.